वीडियो को स्टार्ट करने से पहले गाइस आप ये ऑसम एक extension देख लीजिए। मैं लिखता हूँ how to center a div and boom guys see मुझे ऑटोमेटिक पूरा सजेशन आ रहा है। अगर मैं टैब प्रेस करता हूँ तो आप देख सकते हो मुझे कुछ इस तरीके से सजेशन आ रहा है एंड ये भी मुझे बता रहा है कि ये जो मुझे आउटपुट मिल रहा है कहाँ से मिल रहा है, उसका लिंक यहाँ पे मिल रहा है। तो ये है ना गाइस कितना ज़्यादा ऑसम कि आप जस्ट कमेंट में कुछ भी question पूछ रहे हो एंड उसके बेस पे आपको सजेशन मिल रहा है, वो भी सबसे बेस्ट वाला सजेशन। एंड आपको ये भी बता रहा है कि उसका जो सोर्स है वो कहाँ से मिल रहा है। तो गाइस ये बहुत ही ऑसम extension है एंड आज हम इस वीडियो के बारे में देखने वाले। और ऑब्वियसली गाइस अब आप सोच रहे होंगे कि ये कैसे हुआ, तो मैं बताना चाहूंगा गाइस पहले अगर कुछ भी सपोज ये बहुत कॉमन है, एक वेब डेवलपर जब भी कोई फ्रंट एंड स्टार्ट करता है और टू सेंटर डी वो करता है, वो क्या करता है गाइस सबसे पहले वो चलता था हमारे गूगल पे जाता था, पेस्ट करता था, ठीक है।
ऑलराइट गाइस,
गूगल पे नहीं हुआ तो गाइस हम सबको मालूम है कि हम स्टैक ओवरफ्लो पे जाते थे। Then we have a ChatGPT अभी के टाइम में जो लाइक पूरा आउटपुट दे रहा है। तो मैंने कल के वीडियो भी बनाया था कि चैट जीपीटी को आप VS Code editor में कैसे यूज कर सकते हो, लेकिन we have one more extension जिसका नाम है BlackBox. तो गाइस ये जो BlackBox extension है ये बता भी रहा है code सर्च। ये एक ऐसा AI is built so that the developers could find the best code snippet to use while building awesome products. And इसको यूज़ कैसे करना है बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। जस्ट आपको एक कमेंट बेसिकली दो लाइन ऐड करना है, फॉरवर्ड स्लैश आप देख सकते हो इन जावास्क्रिप्ट। एंड साथ ही साथ अगर आपको पाइथन में करना है तो गाइस आपको इस तरीके से हैशटैग यूज़ करना पड़ेगा। Then आपका जो question है वो आपको लिखना है, ठीक है। एंड एट the end में आपको question मार्क ऐड करना है, ठीक है। एंड the moment आप question मार्क ऐड करते हो गाइस BlackBox ऑटोमेटिकली आपको code स्निपेट जनरेट करके देगा। And then guys simply you have to press the tab ताकि आप वो जो सजेस्टेड code स्निपेट है उसको आप रख सको या यूज कर सको। एंड या this is it, ठीक है। एंड अब आप देख सकते हो अवेलेबल इन 20+ प्रोग्रामिंग। तो गाइस ये आप देख सकते हो BlackBox आपका extension कुछ ऐसा है। तो गाइस सिंपली आपको extension पे आना है and here you have to write black box. आपको इस तरीके से BlackBox लिखना है तो आप देख सकते हो गाइस आपको कुछ ये मिलता है। एंड don't worry, इसका लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा। ऑलराइट, इसको मैं हटा रहा हूँ, जस्ट आप इसको इंस्टॉल कर लीजिएगा। या this is it. And once जब आपका इंस्टॉल हो जाएगा तो गाइस आप किसी भी पेज पे आइए, ठीक है, आप जस्ट डबल कोट यूज़ कीजिए इस तरीके से। अब आप यहाँ पे लिख सकते हो सिंपली, हम लिख देते हैं how to create a model in React in JavaScript कर देते पहले तो, ठीक है, in JavaScript and question hit कर देते हैं। एंड I guess will यहाँ पे CREATE spelling हम सही लिख देते हैं, right. And let's say guys हमें ये आउटपुट देता है या नहीं। एंड बूम गाइस सी, ये देखिए पूरा आउटपुट आ गया हमें यहाँ पे। एंड इतने ऑसम तरीके से बता रहा है एंड बता भी रहा है कि ये उसका वो सजेशन है। सो गाइस अब आप सिंपली क्या कर सकते हो, यहाँ पे अब आप कुछ नहीं बताया, टैब प्रेस कीजिए, ठीक है। <laughs> ये देखिए कितने ऑसम तरीके से आपको CSS का पार्ट, आपको आपका functions, and then here we have our button, and then यहाँ पे we have a data, and then इस तरीके से मॉडल। तो ये है ना कितना ज़्यादा ऑसम कि अब आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है, अपने VS Code editor पे ही जस्ट आप question पूछिए एंड आंसर आपके सामने रेडी। तो गाइस आपको ये कैसा लगा? ये था ना बहुत ही ज़्यादा ऑसम। मैं इसको हटाता हूँ। Let's ask दूसरा question. सिंपली लिख देता हूँ how to validate an email in contact form, ठीक है, कॉन्टैक्ट फॉर्म इन जावास्क्रिप्ट, इस तरीके से लिख देता है। I know मैं कैपिटल में लिख रहा हूँ गलती से, बट डजेंट मैटर। तो गाइस let's see क्या होता है, ठीक है। हमने question मार्क टैप कर दिया है, देखते गाइस आउटपुट आता है नहीं, बोलते बोलते आउटपुट आ गया। एंड बूम गाइस, ये देखिए आपको पूरा का पूरा सजेशन बता रहा है एंड पूरा code आपको ये मिल रहा है एंड कहाँ से हमें code मिला वो भी मिल रहा है। तो गाइस ये है ना बहुत ही ज़्यादा ऑसम कि अब आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं, VS Code editor पे ही आप question पूछो, आउटपुट आपके सामने रेडी है। So guys this is it, आज इस वीडियो के लिए इतना ही। होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। गाइस आपको वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करके जरूर बताना एंड ऐसे ही VS Code editor के ऑसम extension अगर आपको मालूम है तो नीचे कमेंट जरूर कीजिएगा, इससे बाकी की भी हेल्प होगी एंड गाइस मुझे भी वो बहुत हेल्पफुल लगता है, तो मैं नेक्स्ट टाइम इसके ऊपर भी वीडियो जरूर अपलोड करूंगा। So guys this is it, आज इस वीडियो के लिए इतना ही। Don't worry, इन सबका Source code का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जरूर चेकआउट कीजिएगा। एंड बताना चाहूंगा गाइस अब हमारा नेक्स्ट टारगेट 6 लाख सब्सक्राइबर, तो अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलता हूं मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, till then guys thank you so much, take care.